तो दोस्तों यहाँ पर हम आपके साथ ये शेयर करने वाले हैं कि how to become a assistant professor. अगर आप एक Assistant Professor बनना चाहते हैं तो इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होती है और क्या प्रोसेस होता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसके एलिजिबिलिटी में सबसे पहला जो हमारा पॉइंट आता है वो ये है कि आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए और साथ ही साथ पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए। ग्रेजुएशन आप किसी भी स्ट्रीम से हो सकते हैं, like BA, BSc, BCom, BTech etcetera, किसी भी स्ट्रीम में जो है बस आप ग्रेजुएशन कर लिए हों। पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएशन भी जो है आप किसी भी स्ट्रीम से हो, जैसे अगर आपने बीए किया हुआ है तो पोस्ट ग्रेजुएशन में एमए किए हों, या फिर मान लीजिए कि एमएससी हो, एमकॉम हो, या फिर एमटेक हो एटसेट्रा, किसी भी स्ट्रीम में जो है आप पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि मास्टर डिग्री लिए हों। उसके बाद फ्रेंड्स अगला जो हमारा पॉइंट आता है पॉइंट नंबर टू, वो ये है कि अगर आपने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो आप जो है नेट का एग्जाम दें। जी हाँ फ्रेंड्स, नेट का एग्जाम आपको देना होगा। नेट का जो एग्जाम होता है ये इसके दो पेपर होते हैं, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर। फर्स्ट पेपर में आपके क्या-क्या सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, तो फर्स्ट पेपर में आपके लगभग ऑल सब्जेक्ट आ जाते हैं, like maths, Hindi, political science, environmental, computer science या फिर इंग्लिश या फिर जो है आपका जनरल अवेयरनेस एटसेट्रा। ये जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं एज अ जनरल नॉलेज, ये सारे जो है आपके पेपर वन में आ जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपका पेपर टू होता है और इसमें क्या सब्जेक्ट आता है, तो ये आपका मेन सब्जेक्ट होता है। यानी कि मान लीजिए कि आपने बीए में जो है पॉलिटिकल साइंस लिया है और आपने एमए में भी पॉलिटिकल साइंस ले लिया है, यानी कि बीए और एमए, एमए में आपका जो भी सब्जेक्ट होगा वही सब्जेक्ट यहाँ पर मेन सब्जेक्ट माना जाएगा। यानी कि आपको जो पेपर टू में लेना है वो आप एमए का सब्जेक्ट लेंगे। जैसे यहाँ पर हमने एज एग्जांपल आपको बताया है कि पॉलिटी ले सकते हैं या फिर इकोनॉमिक ले सकते हैं। यानी कि अगर आपने बीए किया हुआ है पॉलिटी या फिर इकोनॉमिक से किसी भी सब्जेक्ट से, और मान लीजिए कि आपने एमए किया हुआ है पॉलिटी या फिर इकोनॉमिक से किसी भी सब्जेक्ट से, तो आप जो है यहाँ पर एमए का सब्जेक्ट ही चुनेंगे पेपर टू में। और एक बात, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो कि बीए किसी अदर सब्जेक्ट से करते हैं और एमए किसी अदर सब्जेक्ट से करते हैं, यानी कि दोनों में ही जो है उनका सब्जेक्ट चेंज होता है। तो अब यहाँ पर मेन सब्जेक्ट में आप कौन सा सब्जेक्ट चुनेंगे, तो फ्रेंड्स जो आपका पेपर टू होता है इसमें जो है आप जो एमए में सब्जेक्ट लिए होंगे, यानी कि एमए जिस सब्जेक्ट से किए होंगे वही सब्जेक्ट जो है यहाँ पर मेन सब्जेक्ट के रूप में जो है आपको सेलेक्ट करना होगा। और वैसे तो अगर आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, जैसे मान लीजिए बीएससी किए हुए हैं, सेम यही प्रोसेस है। उसके बाद आपने एमएससी किया हुआ है तो एमएससी में जो आपका सब्जेक्ट होगा, मान लीजिए मैथ्स है या फिर केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, कोई भी सब्जेक्ट है जो आपने लिया है वो सब्जेक्ट यहाँ पर मेन सब्जेक्ट के रूप में सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद फ्रेंड्स जब आप नेट एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं तो अब जाके जो है आप एक Assistant Professor के लिए एलिजिबल होते हैं। अब ऐसा नहीं है कि अगर आप नेट क्वालिफाई कर लिए तो आप जो है एक प्रोफेसर बन गए, जी नहीं, अब जाके जो है आपका Assistant Professor के लिए एलिजिबिलिटी कंप्लीट हुआ है। अब उसके बाद आपको अगला प्रोसेस क्या करना होगा, तो अगला प्रोसेस ये है कि जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आपके डिग्री कॉलेजेस हैं, वहाँ पर जो है आपको चेक करना होगा, क्योंकि वहाँ पर जो है वैकेंसीज निकलती रहती है। तो आप जो है नेट के माध्यम से ऑनलाइन जो है यूनिवर्सिटी या फिर जितने भी डिग्री कॉलेजेस हैं वहाँ पर ये चेक करें, जो भी वैकेंसी आ रही है उसका क्या प्रोसेस है, वो सारा प्रोसेस कंप्लीट करें। उसके बाद जो है आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू कंप्लीट करने के बाद आप जो है एक Assistant Professor बन जाते हैं, यानी कि फाइनली जो है अब आप जाके एक Assistant Professor बनते हैं। अब उसके बाद ये अगर आप एक Assistant Professor बन जाते हैं तो इसकी जो आपको सैलरी मिलेगी, जो पेमेंट मिलेगा, वो आपको कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले इसके वैकेंसी की हम बात करें कि जो भी वैकेंसी आपकी यूनिवर्सिटी की निकलती है तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपके पास तीन कैटेगरी होती है। सबसे पहली जो कैटेगरी होती है वो होता है एडोक बेसिस। जी हाँ फ्रेंड्स, एडोक बेसिस पे अगर आप एक Assistant Professor हैं तो यहाँ पर होता क्या है कि घंटों के हिसाब से जो है आपका काउंट होता है। जैसे आपको जितने भी घंटे पढ़ाना होता है, दो तीन घंटे, दो चार लेक्चर आपको लेने होते हैं, तो ये सारे काउंट होते हैं। और जो आपको सैलरी मिलती है वो आपको गवर्नमेंट के थ्रू नहीं दी जाती है, वो जो है उस कॉलेज के थ्रू जो है आपको दी जाती है। उसके बाद अगला जो पॉइंट आता है वो है नॉन ग्रांट पोजीशन। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस पोजीशन पे Assistant Professor हैं तो यहाँ पर भी जो है आपको जो सैलरी मिलेगी वो गवर्नमेंट नहीं देगी, वो जो है आपको कॉलेज के थ्रू दिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला जो हमारा पॉइंट आता है वो है ग्रांटेबल पोजीशन। इसमें क्या होता है कि जो आपकी सैलरी होती है वो गवर्नमेंट के थ्रू दी जाती है, कॉलेज के थ्रू नहीं। यानी कि अगर आप इस बेसिस पे हैं तो जो भी आपकी सैलरी होगी वो आपको डायरेक्ट गवर्नमेंट देगी, कॉलेज नहीं देगा। तो इस तरीके से सैलरी भी यहाँ पर अलग-अलग तरीके से मिलती है, अलग-अलग तरीके से डिवाइड है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी। तो अगर आप एक Assistant Professor बनना चाहते हैं तो आप जो है इस तरीके से बन सकते हैं। और अगर आप एक डायरेक्ट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो इसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे जिसमें हम आपके साथ ये शेयर करेंगे कि अगर आपको एक डायरेक्ट प्रोफेसर बनना है तो डायरेक्ट आप प्रोफेसर के पद पे कैसे नियुक्त हो सकते हैं। और फिलहाल यहाँ पर हमने आपको बताया कि अगर आपको एक Assistant Professor बनना चाहते हैं तो कैसे बनेंगे। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपको वीडियो जरा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को एक लाइक कर देना। और फ्रेंड्स अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है तो आप हमें बस एक कमेंट करिएगा, हम आपके सेवा में हाजिर रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day and take care.